नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं एक न्यूज़ चौबीस। आज चौदह फरवरी है। ऐसे में बिहार ही नहीं, देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी वैलेंटाइन डे जोरों शोरों पर मनाया जा रहा है। ऐसे में हमारे बिहार के और देश के लोग ये जानना चाहते थे कि जो मुद्दा इतना ज़्यादा गरमाया हुआ है पावर स्टार pawan singh और jyoti singh का, वो दोनों आज इस खास दिन में क्या कुछ कर रहे हैं। तो हम आपको बता दें कि jyoti singh वैलेंटाइन डे मना रही है और किस तरीके से मना रही है हम आपको दिखाएंगे भी। और jyoti singh pawan singh से अलग होकर रो रही है, तड़प रही है इस वैलेंटाइन डे, और वो किस तरीके से अपना दर्द बयां कर रही है हम आपको दिखाने जा रहे हैं। लेकिन इस मुद्दे पर हमारे साथ बात करने के लिए हमारे दो सहयोगी इस वक्त जुड़े हुए हैं। हमारे पहले सहयोगी नंदन मिश्रा हैं, तो दूसरी सहयोगी अगर आप हमारे बाजू में देख रहे होंगे तो मधुबाला जी हैं। हमारे दोनों सहयोगी एक एक करके तमाम राज से पर्दा खोलेंगे, लेकिन उससे पहले हम सीधा नंदन मिश्रा के पास चलते हैं और बात करते हैं। नंदन जी, वैलेंटाइन डे, वैसे में दर्शक ये जानना चाहते हैं कि उनके सबसे चहेते power star Pawan Singh, Pawan Singh Valentine day कैसे मना रहे हैं ज्योति के बिना?
वैलेंटाइन डे कैसे मना रहे हैं ज्योति के बिना। चलिए, आप जो लोग pawan singh से दूर हैं, जो pawan singh के फैंस बताते हैं खुद को और जो pawan singh को फॉलो करते हैं, वो सामने से जाकर तो पूछ नहीं सकते हैं कि आप वैलेंटाइन डे कैसे मना रहे हैं। उनके पास एक ही जरिया है, सोशल मीडिया।
बिल्कुल, सोशल मीडिया,
और सोशल मीडिया पे pawan singh का कोई भी आ, मेरे ख्याल से वैसा नहीं आया है जो आ, इस वैलेंटाइन डे के साथ हो। लेकिन उनकी आ, jyoti singh ने, हाँ धर्मपत्नी jyoti singh ने जिस तरीके से स्टोरी लगाई है Instagram पर, और वो स्टोरी सबसे पहले उन्होंने गाना लगाया, गाना वैलेंटाइन वाला ही था, उसके बाद अपना फोटो था जो आ, उस गाने का लाइन आप देख सकते हैं जैसा था वैलेंटाइन डे से रिलेटेड।
धर्मपत्नी, बिल्कुल
तो कहीं ना कहीं
नहीं तो उस गाने का बोल क्या था हम दर्शकों को सुना नहीं सकते, लेकिन बता तो सकते हैं उस गाने का बोल क्या था।
बोल था, देखी अजना ना कर दी आज दिन वैलेंटाइन दा, पंजाबी गाना है, मतलब कि देखो आज तुम ना मत करना, आज वैलेंटाइन का दिन है, आज तो कम से कम हाँ कर दो।
तो ये किसे कह रही है ज्योति?
अब ऐसा देखिए, गाने ऐसे चीज़ होते हैं ना कि आदमी का जैसा माइंड रहता है आदमी वैसे ही गाने सुनता है।
बिल्कुल,
तो आज वैलेंटाइन डे के दिन उन्होंने ये गाना लगाया है कि आज तो हाँ कर दो, तो कहीं ना कहीं ये दिखाता है कि वो ये कहना चाहती हैं कि अब तो अपना लो हमें, आज वैसा दिन है, आज वो दिन है जब तुम हमें अपना सकते हो, आज हाँ कर दो।
हम्म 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 अच्छा, आपको क्या लग रहा है ज्योति इस तरीके का गाना पंजाबी सॉन्ग लगाई है अपने स्टेटस पे जिसका साफ बोल है कि आज के दिन तुम न नहीं कहना, हाँ कर दो, क्योंकि आज बहुत खास दिन है, वैलेंटाइन डे का दिन, दिन है और इस दिन प्यार करने वाले एक होते हैं। तो pawan singh को बड़ा मैसेज भेजी है ज्योति, आप इसे कैसे देख रहे हैं?
मैं देख रही हूँ कि ज्योति चाहती हैं कि वो पवन के साथ हो जाएं। जैसे वो दोनों का तलाक अभी चल रहा था, ऐसा सब लोगों ने देखा, तो मेरा ऐसा देखा जा रहा है कि पवन pawan singh के पास वो फिर से पति पत्नी का रिश्ता रखना चाहती हैं। वो ज्योति वही प्यार दोहराना चाहती हैं जो पवन जी के लिए पहले से था।
हम्म हम्म
मैं यही देख रही हूँ क्योंकि वो आ, सोशल मीडिया पे ये पोस्ट भी डाल रही हैं jyoti singh pawan singh को लेकर के कि आ, पंजाबी सॉन्ग भी डाल रही हैं, कुछ कोट्स भी डाल रही हैं, जैसा कि उनका जो दर्द है वो अपना बयां कर रही हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। मैं आपको बता दूं कि ज्योति यहीं पर नहीं रुकी, उन्होंने pawan singh को प्रपोज तो किया पंजाबी सॉन्ग के तहत और विरोधियों को करारा जवाब भी दिया है। नंदन जी, अगर विरोधियों को जवाब देने का हम बात करें कि आखिरकार उन्होंने विरोधियों को क्या कुछ जवाब दिया, तो हम आपको उनका Instagram दिखाएंगे और बताने का कोशिश करेंगे कि उन्होंने विरोधियों को कैसे जवाब दिया। लेकिन आप जिस तरीके से विरोधियों को खरी खोटी सुनाई है, उसके लिए क्या कहना है?
उन्होंने जो स्टोरी लगाया था अभी वैलेंटाइन डे के गाने के बाद, उन्होंने जो स्टोरी लगाया था कि जिससे चरित्र पर दाग लगे वैसे रिश्तों को आग लगे। आ, सबसे पहली बात है कि jyoti singh का जो मेंटल स्टेट है वो इस वक्त बहुत डाउन चल रहा है। हर कोई जानता है कि उनके रोने से लेकर उनकी हर एक ऐसी चीज़ें जो एक मेंटल स्टेट पर असर डालती है वो उनके साथ हो रहा है।
बिल्कुल
कहीं ना कहीं जो भी हो रहा है, मैं यही कहूँगा कि जैसा उन्होंने स्टोरी लगाया है वो एक दिखाता है कि वो डिप्रेस्ड हैं और वो कहीं ना कहीं वैसे रिलेशन को बुरा भला कह रही हैं जो कैरेक्टर पर सवाल उठाता है। वैसा रिश, वैसा रिश्ता जो आपके चरित्र पर आवाज़ उठाए तो वैसे रिश्ते को आग ही लग जाना चाहिए, वैसा रिश्ता कोई काम का है नहीं, यही है बताना चाहता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आ, जिस तरीके से ज्योति ने ये स्टेटस लगाया कि जिससे रिश्ते पर दाग लगे वैसे रिश्ते को आग लगे, तो मतलब चरित्र दर्शा रही है कि जिससे चरित्र पर दाग लगे, हाँ, वैसे रिश्ते को आग लगे।
चरित्र चरित्र
इसे आप कैसे देख रही हैं, क्योंकि आप एक लड़की हैं, आप ज्योति का दर्द अच्छे से समझ सकते हैं।
हाँ जी, बिल्कुल आपने सही कहा। तो मेरा मानना है कि जब इतना ज़्यादा बात फैल गया ज्योति और pawan singh का, तो jyoti singh इसलिए ये लाइन शायद डाली है क्योंकि उनके चरित्र पर तो दाग लग चुका है कि वो पैसे के लिए pawan singh के साथ रिश्ते में आई, pawan singh से अलग होना चाहती हैं क्योंकि उन्हें पैसा चाहिए, शौक अपना पूरा करने के लिए, अपना ऐशो आराम, बंगला, गाड़ी, ये सब।
बंगला चाहिए।
तो जब सोशल मीडिया पे उनका इतना बात फैल गया है तो शायद इसी वजह से ज्योति ऐसा पोस्ट डाला है।
आपको क्या लग रहा है कि जो पहला पोस्ट था जिसमें ज्योति pawan singh को प्रपोज कर रही है, तो क्या इस वैलेंटाइन डे ये मान लिया जाए कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, दोनों का रिश्ता फिर से बस जाएगा घर?
मेरा मानना है कि जैसा मैं देख रही हूँ अभी वो pawan singh के लिए लगातार पोस्ट डाले जा रही हैं ज्योति। तो मेरा मानना है कि मैं चाहती हूँ अपने तरफ से कि दोनों एक हो जाएं, pawan singh और jyoti singh एक हो जाएं, क्योंकि बात बहुत आगे बढ़ चुका था, तलाक तक बात आ गया था। तो अब वो दोनों, जब मैं pawan singh का तो नहीं जानती कि वो क्या चाह रहे हैं, लेकिन मैं अब ज्योति का डेली मैं देख रही हूँ, हालात भी देख रही हूँ, उनका खबर भी देख रही हूँ, तो मैं ज्योति के तरफ से यही कहना चाहती हूँ कि ज्योति चाहती हैं कि वो और पवन एक साथ हो जाए।
जी, आखिरी क्वेश्चन रहेगा कि जिस तरीके से ज्योति ने इस बात को कहा, तो क्या लग रहा है कि pawan singh ज्योति के इस मैसेज को देखने के बाद इमोशनली थोड़ा सा डाउन होंगे और ज्योति को अपनाने का कोशिश करेंगे?
pawan singh पहले अगर बात करें इमोशंस की तो उनमें बहुत ज़्यादा आप देखे होंगे वो हल्की हल्की बातें पर रो देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
एक कहावत है ना, बाहर से जो इंसान जितना सख्त लगता है अंदर से उतना ही सॉफ्ट रहता है, नारियल की तरह।
सॉफ्ट होता है, बिल्कुल
और pawan singh का बिहेवियर और कैरेक्टर वैसा ही है। अगर बात करें स्टोरी, अगर pawan singh ने स्टोरी jyoti singh की ये देखी होगी तो कहीं ना कहीं उन्हें अंदर से लगा होगा कि चलो बुरा बुरा किसी को लगेगा, पत्नी थे पत्नी है उनकी।
हाँ।
और अगर बात है क्या आप आपने पूछा कि आ, क्या उन्हें एक होना चाहिए, तो मेरी जो कामना है वो यही रहे, मैं मानना मैं नहीं कहूँगा, मैं ये कहूँगा मेरी जो कामना है वो यही है कि हाँ एक हो जा हो जाए, क्योंकि हर लोग चाहते हैं कि jyoti singh और pawan singh एक हो जाए। कहीं ना कहीं jyoti singh का अगर pawan singh को पसंद नहीं करती अभी भी तो उनके ऐसे स्टोरीज नहीं लगते।
बिल्कुल।
pawan singh अगर पसंद नहीं करते तो pawan singh भी ज़्यादा खुश दिखते, लेकिन आजकल वैसे मतलब उनके फेस चेहरे से एक्सप्रेशन से दिख जाता है कि वो खुश नहीं है। लेकिन एक और बात यहाँ पे है कि अगर ज्योति और पवन एक साथ होते हैं तो मैं लिख कर देता हूँ कि ज़्यादा दिन तक फिर से रिश्ता नहीं चल पाएगा, क्योंकि इस रिश्ते में ऐसी ऐसी बातें आ गई है ना कि चाहे नोएडा में फ्लैट की पैसे की बात हो गई हो, या फिर pawan singh के रिलेशन की बात हो गई हो, कैरेक्टर की हो गई, पास्ट की हो गई हो, aksharasingh के बच्चे की हो गई हो, हर एक चीज़ आ चुका है इस रिलेशन में। तो एक बार अगर कुछ बिगड़ना शुरू हो जाता है रिलेशन में तो दोबारा से वो सही नहीं हो पाता, चाहे कितनी भी कोशिश इंसान कर ले। तो हम कामना तो यही है कि आ, सही हो जाए सब, लेकिन अगर होता भी है तो मेरे ख्याल से चल नहीं पाएगा ज़्यादा दिन।
जी हाँ, तो जिस तरीके से इस वक्त ज्योति और pawan singh का जो मामला है काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है। भले अब दोनों एक दूसरे को आ, कैमरे पर आ, नहीं आ रहे हैं, दोनों सोशल मीडिया पर आ, मीडिया के जरिए कोई मैसेज नहीं दे रहे हैं, लेकिन अपने सोशल मीडिया यानी कि Instagram हो या Facebook हो, इसके जरिए लगातार जो ज्योति है वो मैसेज डाल रही है कि वो pawan singh से अलग होकर दुखी है, तड़प रही है। और आज जब तमाम लोग एक दूसरे को प्यार में प्रपोज कर रहे हैं, वैसे में ज्योति भी एक कदम आगे बढ़ाई है और pawan singh के लिए एक प्यार भरा मैसेज दी है। अब देखने वाली बात होगी कि pawan singh इस मैसेज को देखने के बाद क्या कुछ करते हैं, क्या pawan singh और ज्योति का घर बस जाएगा इस वैलेंटाइन डे, तो हम आपको ये भी बतलाएंगे। तो ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा एक न्यूज़ चौबीस के साथ। दीजिएगा इजाजत, धन्यवाद।